तो आज हम लोग कवर करने वाले हैं मोबोर और केवलोसिम ब्रिज। केवलोसिम ब्रिज को लॉन्ग वाइट सैंडेड बीच भी बोलते हैं। बीच में आपको ब्रिज आएगा, ब्रिज बहुत ही सुंदर व्यू है एक देखने के लिए, आपको अभी आपके सामने आ जाएगा। तो चलो चलते हैं। ये आप स्टार्टिंग के कुछ क्लिप्स देख सकते हैं जहाँ पे बीच से लिया गया है, कितना ही सुंदर है, बिल्कुल ही रौनक मतलब आपके जीवन में आ जाएगा देखने के बाद में, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये है Assolna Cavelossim ब्रिज है। यहाँ पे देखो कितना ही ज़बरदस्त नज़ारा है, आप आसपास देखो बस आपका दिल खुश हो जाएगा, इतना ही सुंदर नज़ारा है ये कि। और केवलोसिम ब्रिज के ऊपर आप उतर के फ़ोटोज भी ले सकते हैं। इवनिंग टाइम में और भी सुंदर नज़ारा है, आपको एक साइड सीप दिखेगा, दूसरे साइड में ग्रीनरी दिखेगा, देख सकते हैं आप। मतलब बिल्कुल ही अलग ही लेवल का फील आएगा आपको, फील होगा ये कहीं Goa में नहीं कहीं और पे हो जहाँ पे माउंटेन्स वगैरह हो, तो ये सा आपको फील आने वाला है इसमें। इस बीच पे ज़रूर, इस पर मैं रास्ते भी बताऊंगा कैसे जाना है, और थोड़ा आपको Video को लास्ट तक देखना पड़ेगा, फिर मैं बताऊंगा कि अगर आते हैं तो आप कैसे जा सकते हैं। फाइनली हम लोग रास्ते में आगे निकल गए Mobor beach के तरफ। और Mobor beach के तरफ देखो तो ये रास्ते में आप देखोगे ना तो इधर एक साइड में कोई खाली जगह है, इधर बहुत ही सुंदर लोकेशन है देखने के लिए, फ़ोटोज़ खींचने के लिए। किसी को कभी बैठना हो तो 10-15 मिनट ज़्यादा टाइम हो तो आराम से बैठ के रिलैक्स भी हो सकते हो आप। देखो बस ये जो राइट साइड में अपना व्यू है ये देखो, बादलों को चीरता हुआ दिख रहा है। फाइनली हम लोग बीच पे पहुंच गए। ये केवलोसिम ब्रिज पे जब आप पहुंचोगे तो ये स्टार्टिंग है, जस्ट एंट्री करोगे तो आपको यही मिलेगा। मोबोर और केवलोसिम बीच दोनों का दोनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, तो अगर एक जगह आप जाते हो तो दूसरा भी मतलब आपका कवर हो जाएगा, इसीलिए मैंने लिखा है कि दोनों पहुंच गए। आप देखो ये इवनिंग का टाइम होगा, ये टाइमिंग अराउंड होगा 4:35 के आसपास का ये टाइमिंग है जब हम लोग पहुँचे हैं यहाँ पे। इस बीच की एक खास बात है कि इवनिंग में बहुत ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं। लेकिन आपको याद रखना है, अगर आपको यहाँ पे जैसे कोई लोग जाते हैं कि भैया हमको नहाना है, हमको यहाँ पे बीच में जाके थोड़ा मतलब एक्साइटमेंट अपना जो भी है वहाँ पे एंजॉय करना है, तो आपको इस बीच पे ये ध्यान रखना है ना कि इवनिंग 7 o'clock के अराउंड ये बीच क्लोज हो जाता है, मतलब आप अंदर नहीं जा सकते, बाहर तो आप रह ही सकते हो, क्योंकि वेव जो है बिल्कुल किनारे तक आ जाती हैं। इसीलिए तो जैसे आप देखोगे कि इवनिंग टाइम तक का मैं इसमें बना रखा हूँ कि कैसे लोग भी बढ़ते हैं टाइम के साथ में और कितना सुंदर नज़ारा, मतलब ये one of the best experience रहा है। मैं बाकी बीच पे भी गया हूँ बट ये वाला मतलब और भी ज़्यादा एक्साइटिंग है। तो आपको इसमें देख के बस आप व्यू देखते जाओ, और व्यू जैसे जैसे आगे देखोगे, जैसे जैसे इवनिंग टाइम आएगा, आपको तो अगर किसी ने देखा होगा मूवी, इंटरस्टेलर मूवी देखा होगा, तो उसमें एक सीन आता है जहाँ पे वाटर का वेव बनता है। इवनिंग में कुछ इसी टाइप का आपको मस्त मतलब सीन यहाँ पे मिलने वाला है। तो इसीलिए ये बीच और भी बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग है। हाँ, ये ध्यान रखना है जिनको नहाना है यहाँ पे, जिनको थोड़ा बहुत एंजॉय करना है, पार्टी करना है, पानी में जाना है, मेक श्योर कि आप 6 5:30 के आसपास पहुंच जाओ, तब जाके आप कर सकते हो। अगर आप रात में आओगे, नाइट में यहाँ पे अलाउड बिल्कुल नहीं है। ये बात करते वक्त मुझे भी ये पता चला। तो ये देखो जैसे जैसे इवनिंग होगा लोग आते जाएंगे यहाँ पे। और ये बीच बहुत बड़ा है यहाँ पे। जैसे अभी तो क्या है सिर्फ इंडियन लोग हैं, फॉरेनर आते हैं तो ये बीच पूरा का पूरा बिल्कुल फुल हो जाता है। ये बीच है कहाँ पे, तो ये बीच साउथ में है। एक्चुअली देखो इस वाला बीच जो है केवलोसिम बीच है और मोबोर बीच भी इसी से जुड़ा हुआ है। हम लोग हैं कुछ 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 कर रहे हैं यहीं पे कांड, हमें भी पता नहीं क्या कर रहे हैं। तो आप ये देखिए सनराइज प्लस आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत सारे लोग अभी धीरे धीरे आना स्टार्ट हुए हैं, क्योंकि हम लोग थोड़ा पहले आ गए। संडे है और संडे को हम लोग घूमने निकलते हैं, सो पहले आ गए। मैं यहाँ पे कॉलन गेट पे भी गया था, कलंगुट पे भी गया था, आप लोगों ने सुना होगा, बागा बीच में भी गया होगा, गए होंगे आप लोग, मैं भी गया था वहाँ पे। लेकिन ये वाला बीच में इवनिंग टाइम जो इतना ब्यूटीफुल है वहाँ पे मुझे नहीं दिखा ये। वो ये यहाँ पे ये है कि शॉप्स वगैरह आपको थोड़ा डिस्टेंस पे मिलेंगे, क्योंकि किनारे तक बिल्कुल पानी आ जाता है, जो एज है एज तक यहाँ पे पानी आ जाता है। इवनिंग में आप देखेंगे, इसी ब्लॉग में देखेंगे कि इवनिंग में वेव कितनी ज़्यादा आगे तक आती हैं। जो अभी मैं वहाँ पे गया हूँ, आप देख सकते हैं अंदर दिख रहा हूँ। इवनिंग टाइम में वहाँ से एटलीस्ट मुझे 50 मीटर बाहर आना पड़ेगा, अदरवाइज अलाउड नहीं है, पानी इतना ज़्यादा आगे आ जाएगा कि। तो यहाँ पे ही देखो, अगर आपको ब्लॉगिंग करना हो, आपको अपने गर्लफ्रेंड के साथ घूमना है, आपको अकेले घूमना है, आपको दुख और सुख जो भी यहाँ पे मतलब शेयर करना है समुंदर के साथ में, one of the best place है ये। बोर बिल्कुल नहीं होगे, क्योंकि पानी भी साफ़ सुथरा है और प्लस वेव अच्छा खासा आता है और क्लीन तो बहुत ज़्यादा। Goa की लगभग सारे बीचेज हैं, ये एक अच्छी बात है, क्लीननेस में कोई डाउट नहीं है। हाँ ये ज़रूर है कि Goa आप भी आएँ तो जैसे बहुत बार होता है ना, हम लोग बियर वगैरह पी के कैन वगैरह फेंक देते हैं, बेटर है कि आप लोग बाहर ही लेके चले जाएँ, तो ये एक तरह से हमारे देश का ही भला है इसमें, क्योंकि यहाँ पे जो मेन है टूरिज्म ही है। तो अगर बहुत लोगों को मैंने देखा था यहाँ पे, क्योंकि जाते हैं जैसे कि कोल्ड ड्रिंक पीते हैं और मस्त नहाते हैं, उसके बाद उसको फेंक देते हैं, बियर का बोतल फेंक देते हैं। ऐसा ना करें तो अच्छा रहेगा। Our country, it is our duty to keep it clean, मुझे लगता है। बाकी मोदी जी बोल चुके हैं। तो ये आप देखो इवनिंग टाइम में देखो जैसे खूबसूरती बढ़ती जाएगी इसकी और ज़्यादा सुंदरता इसमें मतलब आता जाएगा जैसे जैसे आप Video में देखोगे तो। अब मैं अब थोड़ा वॉक कर रहा हूँ, देखता हूँ ये बीच में आप क्या है ना आगे तक जा सकते हो। अगर आप लोगों को ने मेरा एक हॉलैंड वाला बीच के बारे में मैंने Video बनाया था, आप लोग जाके उसमें देखेंगे तो मैं उसमें आपको बताया कि हॉलैंड बीच पे आप स्टार्ट कर सकते हो, वॉकिंग करो ना तो एक साथ में I think 10-12 beach cover कर सकते हो। मुझे एग्जैक्ट आइडिया नहीं है बट बहुत सारे बीच, ये सारे के सारे बीच उसी रास्ते में आएंगे। अगर पानी किनारे तक नहीं हुआ, आप वॉक करते हो तो you can cover everything. बहुत सारे बीच एक साथ कवर कर सकते हो, सारे के सारे ये ज्वाइंट बीच हैं। मेरा प्लान है लेकिन अभी नहीं, अभी क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा है और बाहर मतलब पानी आ चुका है, तो आप अगर जाएंगे तो मैक्सिमम टाइम आपको हो सकता है प्रॉब्लम हो, लेकिन यूजुअली क्या होता है, थोड़ा सा जब रेनी सीजन नहीं होता है, यहाँ पे पानी कम होता है, तो आप किनारे किनारे पूरा का पूरा 10-12 बीच उससे ज़्यादा ही कवर कर सकते हो। हॉलैंड आ जाएगा रास्ते में, आपको शायद कोलावा भी आ जाएगा, और ये बीच तो है ही, पूरा का पूरा ये ज्वाइंट है। तो अगर किसी को एडवेंचर करना है, वॉकिंग करना है तो आप कर सकते हैं, ये मैं आपको बहुत बढ़िया बता रहा हूँ। लेकिन इसमें क्या है, फिर ये ध्यान रखना होगा, होल डे आपको प्लान करना होगा और मस्त घूमते घूमते निकल सकते हैं। स्कूटी से नहीं लगा आ सकते इसमें, पैदल ही आना पड़ेगा आपको। बीच में कैसे आओगे स्कूटी से, कहीं बीच में कैसे आओगे स्कूटी से, कहीं थोड़ा बहुत पत्थर भी मिलेगा। तो this is one of the best experience. अब देखो इवनिंग में देखो और कितना सुंदर 3D view एकदम ज़बरदस्त लग रहा है। ठीक है, हमारे कैमरे के औकात ही इतनी है, तो ये भी यही दिखा सकते हैं। आने वाले टाइम में बजट बढ़ेगा तो कुछ अच्छा और करूँगा और अच्छा दिखाऊंगा। आप देखो फैमिली वगैरह आना शुरू हुआ, धीरे धीरे भीड़ वगैरह इकट्ठा होना शुरू हुआ। तो मतलब ये है, Goa में जब आओ तो बीच एक्सप्लोर करना है ना, तो बीच भी एक्सप्लोर करो। लोग Goa beach एक्सप्लोर करना है तो बहुत सारे बीचेज हैं, तो आप अगर कम टाइम में आ रहे हो तो कुछ बीच फिक्स कर लो कि भैया ये बीच घूमना है, क्योंकि यहाँ पे बीच ही बीच है। तो अगर बीच आप फिक्स करके जाओगे, बहुत लोग हैं जैसे कोलवा हो गया या कलंगुट हो गया, बागा हो गया, ये सब बीच है लोगों के बारे में पता है, अरम्बोल हो गया, ये सब बीच के बारे में पता है। लेकिन कुछ ऐसे बीचेज हैं जो देखने में बहुत सुंदर है, उतना ज़्यादा लोग आते नहीं है, बट जो बाकी बीच है उसके रेस्पेक्ट में बहुत ही ब्यूटीफुल, रेस्पेक्ट में बहुत ही ब्यूटीफुल है ये बीच। तो इधर भी एक्सप्लोर आराम से आप आएँ और करें, थोड़ा बहुत रीड करोगे तो आपको पता चल जाएगा। ऐसे मैं भी बना रहा हूँ वो प्लेसेस जो अनएक्सप्लोर्ड हैं, तो आप अगर आएंगे और घूमेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। ये हमारे साथी हैं, देखो समुद्र में आ रहे हैं, उनका फ़ोटो लेना है। ये देखो इवनिंग क्या फील है, ऐसा ही मैंने इंटरस्टेलर मूवी में देखा था, अगर आप लोगों ने देखा होगा ऐसा कुछ सीन था उसमें। इसमें ये था वेव उठ रही थी बहुत ज़्यादा, 4D में उठ रही थी, अपना तो 3D है। ये देखो मतलब क्या नज़ारा है यहाँ पे, really it is amazing experience I say. ठीक है, और बढ़िया है। लो बजट अगर प्लान करना हो Goa में आराम से कर सकते हो। बहुत लोगों को लगता है Goa में पैसे वाले जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं, सिर्फ पैसे वाले लोग यहाँ पे नहीं आते हैं, आपके ऊपर है। अब कोई आया है उसको घूमने के साथ में कबाब भी खाना हो तो पैसा तो भरना पड़ेगा ना, लेकिन अगर सिर्फ घूमना है आपको तो बढ़िया है ना, रूम ले लो, रेंट ले लो आराम से, कितना 10-12 हज़ार का रेंट मिलेगा एक महीने का, और खाना खुद से बनाओ 5,000 20,000 में आप चाहो तो आराम से यहाँ पे आराम, मुझे लगता है ये 1 मंथ तक आराम से रह सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो। बाकी स्कूटी वगैरह लोगे तो चलो कुल मिला जुला के 5,000 और ले लो रेंट पे। अगर स्कूटी लेते हो तो पर डे 300-400 चार्जेस पड़ते हैं, 500 डिपेंड करता है कितना भीड़ है। तो यानी कि 25,000 में आप आराम से चाहो तो एक महीने रह भी सकते हो यहाँ पे। तो अब आपको ये बस इमेजिन करना है कि क्या ये कॉस्टली है, मुझे नहीं लगता, इससे कॉस्टली तो बेंगलुरु पड़ जाएगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है। और ये इवनिंग का का जो मौसम देखो, यहाँ पे नज़ारा देखो, दिल खुश करने वाला नज़ारा है कि नहीं। मतलब इसको देखने के बाद में दिल में थोड़ा गम भी हो वो भी दूर हो जाए, जीने की चाह उठ जाए ऐसे नज़ारे देखने के बाद में। मैं भी इसीलिए आराम से बैठा था यहाँ पे, बस देख रहा था कि देखो क्या सुंदर है यार। वेव यहाँ पे जो बन रही है और जो धीरे धीरे इवनिंग में जैसे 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 जो होता है वो सेट होता है और Sunset होता है साथ में। Sunset होने के बाद में यहाँ पे आप देखें और ही सुंदरता इसकी बढ़ती जाती है और वेव भी साथ में उठ रहे हैं। और ये देखो इवनिंग का क्या ये व्यू है, ये व्यू आपने कहाँ देखा, मूवीज में देखा होगा। और लिटरली इसमें देखने के बाद मुझे लगता है आपको भी लगता होगा कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, वन ऑफ the best मतलब ये है। थोड़ा सा स्लो मोशन में ये Video लिया है। तो ये Mobor Beach है और इसको Cavelossim Beach भी बोलते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है, ये इसको लॉन्ग वाइट सैंडेड बीच भी बोलते हैं, ठीक है। तो आप ये चीज़ ध्यान से देखो, मैप पे सर्च करो मिल जाएगा। मैं बोलूँगा जब बीच आप Mobor Beach पे आ रहे हैं तो आप जो बीच में ब्रिज दिखाया था मैंने, जो बीच में ब्रिज दिखाया था उस ब्रिज पे ज़रूर जाएं। आपका जो एक्सपीरियंस है it is going to be amazing. और ये देखो फाइनली तो हम लोग इवनिंग, काफ़ी इवनिंग हो गया है, तो ये फाइनली हम लोग अब जाने का प्लानिंग कर रहे हैं। तो लास्ट सीन ये है, थोड़ा हमने भी करनामे किए वहाँ पे। तो आप देख सकते कि आपके पास अगर मान लो किसी के पास आईफोन और कैमरा और ज़बरदस्त हो तो बात ही अलग है, फिर दिल आपका खुश हो जाएगा इसको देखने के बाद में। तो this is the ending और of our video. I hope आप लोगों को पसंद आया हो और आपको कोई सजेशन है, आपका कोई कमेंट है तो फील फ्री टू डिस्कस। और मेरे से कुछ अगर हेल्प चाहिए Goa जब आते हैं तो आप उसके लिए भी मुझे कमेंट कर सकते हैं या मेरा ईमेल आईडी मेंशन है उस पर कुछ पूछ सकते हैं। I try my best कि मैं आपका हेल्प कर सकूं। चलिए Goa का सफ़र को काफ़ी अच्छा बनाइए और एंजॉय कीजिए Life को। दुख दर्द तो आते रहते हैं and enjoyment should not stop, neither should our work, ठीक है। ये देख सकते हैं आप इवनिंग टाइम में। I will keep quiet, just enjoy the video. Video में मैं ही हूँ ये ऐसे, आपको देखने के बाद आपका भी दिल खुश हो जाएगा इसको, है ना, मज़ेदार ये। तो मैं अपना Video यहीं पे अभी एंड करता हूँ और नए ब्लॉग में एक नए बीच पे मिलते हैं आपको। और तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और कुछ अच्छा कीजिए और Life को एंजॉय कीजिए, Life को सेलिब्रेट कीजिए। See you in next video. Bye bye, tata.